साथियों, आज के इस वीडियो में हम थर्ड शिफ्ट के जीके, जीएस, करंट अफेयर और इंग्लिश के 100% रियल क्वेश्चन जैसे कि आपके एग्जाम में आए थे हूबहू ऐसे ही प्रश्नों को देखने वाले हैं, एनालिसिस करने वाले हैं। पहले प्रश्न की अगर बात करें तो लता मंगेशकर को भारत रत्न का प्रदान किया गया। फर्स्ट शिफ्ट में आपसे पूछा गया था कि ऐ मेरे वतन के लोगों किसने गाया है, तो लता मंगेशकर से संबंधित गाना था और थर्ड शिफ्ट में आपसे पूछ लिया कि उनको भारत रत्न कब प्रदान किया गया। इसलिए कहता हूँ कि एनालिसिस जरूर देखा करिए, क्योंकि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं या उनके आधार पर प्रश्न बनते हैं। लेकिन आप तो, आप लोग तो बात ही नहीं मानते हो, स्किप करके चले जाते हो। देखिए, लता मंगेशकर को भारत रत्न का प्रदान किया गया, इसका जो राइट आंसर है क्या है, दो हज़ार एक, दो हज़ार एक इसका राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का दूसरा सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है, जिसका जो राइट आंसर है वो है पुडुचेरी। ठीक है, क्या है, पुडुचेरी। पुडुचेरी पे आपको टिक करना था। वहीं अगर पहले नंबर पर बात करें तो केरल है, तीसरे नंबर पे तमिलनाडु, चौथे नंबर पे आंध्र प्रदेश है और सबसे कम लिंगानुपात की अगर बात की जाए तो वो है हरियाणा। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री, महात्मा गांधी की आत्मकथा का नाम क्या है? तो सत्य का प्रयोग, ये महात्मा गांधी की आत्मकथा के रूप में इसको मान्यता प्राप्त है, दर्जा हासिल है। सत्य का प्रयोग यह इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि कालबेलिया नृत्य का संबंध किस राज्य से है? इसका जो राइट आंसर है वो है राजस्थान। ठीक है, राजस्थान का ये लोक नृत्य है, इसको सपेरा नृत्य भी कहते हैं, स्नेक चार्मर नृत्य भी कहते हैं। ठीक है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो यूएन महासभा, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र ने 2007 में एक प्रस्ताव पारित करके 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाए जाने का निर्णय लिया था, जिसका जो राइट आंसर है यूएन महासभा। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि भारत में पहला आम चुनाव कब हुआ? तो इसका जो राइट आंसर है वो है उन्नीस सौ इक्यावन बावन। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है सत्रह सौ चौंसठ। बाईस तेईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर नगर के आसपास ईस्ट इंडिया कंपनी के हेक्टर मुनरो और मुगल तथा नवाबों की सेनाओं के बीच ये युद्ध लड़ा गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, है आठवां क्वेश्चन है कि किस शास्त्रीय नृत्यांगना को सबसे पहले राज्यसभा के लिए नामित किया गया? तो रुक्मिणी देवी अरुंडेल पे आपको टिक करना था, रुक्मिणी देवी अरुंडेल इसका राइट आंसर है। ठीक है, अच्छा, रुक्मिणी देवी अरुंडेल का संबंध किस नृत्य से है? भरतनाट्यम से है। अभी ये भी फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि अनुच्छेद उनचास का संबंध किस क्षेत्र से है? तो अनुच्छेद उनचास का संबंध स्मारकों और प्राकृतिक महत्व के स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण से संबंधित है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। भारत के किस राज्य का कपास उत्पादन में दूसरा स्थान है? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है गुजरात। पहले नंबर पर महाराष्ट्र का नंबर है, ठीक है, दूसरे नंबर पर गुजरात का नंबर है। अगला प्रश्न पूछा गया कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कौन शामिल हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है महात्मा गांधी। ठीक है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में शामिल हुए थे। एक फैक्ट और जान लीजिए कि अंबेडकर और तेज बहादुर सप्रू ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में हिस्सा लिया था। ठीक है, अगला प्रश्न है कि सिरपुर तीर्थ किस राज्य में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है छत्तीसगढ़। ठीक है, छत्तीसगढ़ के महासमुंद जिले में महानदी के तट पर ये पुरातात्विक स्थल है, बौद्ध स्थल है। ठीक है, इसका प्राचीन नाम श्रीपुर था। ठीक, अगला प्रश्न है कि अनारवेल वल्ली का संबंध किस नृत्य से है? तो इसका राइट आंसर है भरतनाट्यम। ठीक है, अनारवेल वल्ली जो है एक प्रमुख भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना और कोरियोग्राफर हैं और भरतनाट्यम में पंडानुरूल शैली की अग्रणी प्रतिपादक हैं। इसको ध्यान रखिएगा, ये पूछा जाता है कि किस शैली की प्रतिपादक हैं। अगला प्रश्न विज्ञान से पूछा गया कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को सामित चूना, बुझा चूना या स्लेक्ट लाइम के नाम से जानते हैं। तो बुझा चूना आपके ऑप्शन में दिया हुआ था, इसलिए बुझा चूना इसका राइट आंसर है। वैसे इसका जो अणुसूत्र होता है वो सी ओ एच ट्वाइस है और यह एक अकार्बनिक यौगिक है। ठीक है, अगला प्रश्न है पंद्रहवां क्वेश्चन कि आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल कहाँ खेला गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है अहमदाबाद। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कलाकार भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो ऑप्शन में आपके एम एस सुब्बुलक्ष्मी दिया हुआ था, इसलिए एम एस सुब्बुलक्ष्मी इसका राइट आंसर है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत रत्न इनको प्रदान किया गया था। ठीक है, अच्छा यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। आपसे या तो ये पूछा गया था कि किस कलाकार को भारत रत्न मिला है, या तो आपसे ये पूछा गया था कि निम्न में से किस कलाकार का संबंध आंध्र प्रदेश से है। मैं दोनों आंसर बता देता हूँ कि ऑप्शन में आपके सुब्बुलक्ष्मी ही था। ठीक है, तो किस कला गायक का संबंध आंध्र प्रदेश से है? तो एम एस सुब्बुलक्ष्मी। ठीक है, एम एस सुब्बुलक्ष्मी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि इंटर कॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप 2023 कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है भुवनेश्वर, भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में। ठीक है, 9 से 18 जून तक ये आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डी मुकेश का संबंध किस खेल से है? तो इसका राइट आंसर है शतरंज, चेस।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, दक्षिणी पश्चिमी मानसून सबसे पहले देश के किस राज्य में पहुंचता है? तो इसका राइट आंसर है केरल। केरल जो है दक्षिण पश्चिम मानसून द्वारा वर्षा प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य है। दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होने वाली वर्षा मौसमी होती है जो कि जून और सितंबर के बीच में होती है। ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है कि जून और सितंबर के बीच में होती है। देखिए माइक्रो फाइनेंस से क्वेश्चन अभी आया था जो है फर्स्ट शिफ्ट में, दोबारा क्वेश्चन रिपीट हुआ है। इसमें शायद आपको थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था कि माइक्रो फाइनेंस से बैंकों का नाम ऑप्शन दिया हुआ था, पूछना था कौन सा इसमें माइक्रो फाइनेंस से के बैंक है, ठीक है। तो मैं आपको सारी चीज़ें बता देता हूँ। देखिए माइक्रो फाइनेंस है क्या? माइक्रो फाइनेंस निम्न आय वर्ग के लोगों के लिए एक उधार प्रणाली है और मेनली ये जो है गाँव में काम करती है, ठीक है। कुछ जो महत्वपूर्ण नाम हैं, बंधन बैंक है, एक्सिस बैंक है, अन्नपूर्णा फाइनेंस प्राइवेट लिमिटेड है, आशीर्वाद माइक्रो फाइनेंस है, ये कुछ महत्वपूर्ण नाम हैं जो माइक्रो फाइनेंस एरिया में काम करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि फैक्टर कास्ट क्या होता है, ठीक है। फैक्टर कास्ट का मतलब होता है कुल लागत। कहने का मतलब यह है कारक लागत को किसी वस्तु के निर्माण में उत्पादन के सभी कारकों की कुल लागत के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। कारक लागत मतलब फैक्टर कास्ट। फैक्टर कास्ट को हिंदी में बोलते हैं कारक लागत। इसमें आपका भूमि है, श्रम है, पूंजी है, कच्चा माल है, परिवहन है, ये सब जो है कुल लागत में शामिल हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि अस्थि मज्जा द्वारा कौन सी कोशिकाओं का उत्पादन किया जाता है? तो स्टेम कोशिकाओं का, स्टेम सेल का। अस्थि मज्जा जो होती है, बोन मैरो जो होती हैं, ये लगातार स्टेम सेल का उत्पादन करती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इंग्लिश से है, question number twenty four, what is the synonym of jeopardy. Jeopardy का मतलब होता है खतरा, ठीक है। तो खतरे से संबंधित ऐसा जो भी वर्ड मिलेगा, जैसे कि पेरिल है, एक्सीडेंट है, चांस है, इंडेंजरमेंट है, एक्सपोजर है, हजार्ड है, ठीक है, इनसिक्योरिटी है, लाइबिलिटी है, इस टाइप का जो भी वर्ड है ये जो है इसके सिनोनिम पर्यायवाची हो सकते हैं। तो ऑप्शन जो रहेगा उसको आप टिक करेंगे। इतना ढेर सारा मैं इसलिए बता देता हूँ कि जिससे आपका जो वोकैबुलरी है ना वो मजबूत रहे, ठीक है, हम्म, इसलिए। अच्छा चलिए question number twenty five, what is the synonym of dishevelled. Dishevelled का मतलब होता है मैला कुचैला या अस्त व्यस्त। तो इससे मिलता जुलता जो भी शब्द होगा इसका पर्यायवाची हो जाएगा। जैसे कि मैला कुचैला अस्त व्यस्त से मिलता जुलता शब्द क्या है? मेसी है, कंफ्यूज्ड है, स्लोपी है, ठीक है, चायोटिक है और अनकेम्प्ड है, रम्पलेड है, मेस्ड है, डर्टी है, ठीक है। तो इस टाइप के वर्ड जो होते हैं ये डिसेबल्ड के सिनोनिम हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थिक एंड थिन फ्रेश का मीनिंग पूछा गया था। तो देखिए थिक एंड थिन का मतलब होता है कि अच्छे और बुरे वक्त का साथी, मतलब जो हमारे अच्छे समय में, गुड टाइम में साथ देता हो, वो अच्छे समय भी मतलब बुरे और अच्छे समय का साथी। To preserve through good times as well as bad. ठीक है, तो मेरे ख्याल से बात आपको क्लियर हो गई होगी। साथियों, थर्ड शिफ्ट में जितने क्वेश्चन मिल पाए थे, टोटल 26 क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं। अगर आपको मेरा प्रयास सफल लगा हो, अच्छा लगा हो, बढ़िया लगा हो, तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है, पूरा वीडियो आपने देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।